नमस्कार दोस्तों आप तो जानते ही हो कि जो हमारा ये एक्स्टर फैट है ये हमें कितना परेशान करता है ना हमें अच्छे से घूमने देता है और इस ज्यादा वजन के कारण हम बहुत जल्दी ठक जाते हैं अपना उत्रा एनरजेटिक भी नहीं रह पाते हैं कि जल्दी से काम करें तो ये ज कपड़े पहने वो भी आपको सुंदर लगे दोस्तो ज्यादा वजन समस्षया नहीं है समस्षया है हमारी बढ़ी हुई तोन ये बढ़ा हुआ पेट या फिर कोई भी एक्स्टर चरविच्वत जैसे हाथों का ज्याधा बढ़ जाना और गरदन का ज्यादा बढ़ जाना ह हमारे हिप्स का ज्यादा बढ़ जाना, दोस्तो समश्या वो है, और इस समश्या को कम करने के लिए, आज जो मैं रिमीडी लेके आया हूँ, ये आपके लिए काफी कारगर से धोगी, दोस्तो आज किस रिमीडी को बनाने के लिए, हमें जरूरत है नवरतन तेल की, दोस्तो ये स्टैशे एक रुपे का आता है, ये आप किसी भी दुकान से खरीच सकते हैं, और इसके साथ ही जरूरत है विक्स वैपोरब की, और विटामिन E के कैपसुल की, दोस्तो ये तीनों चीजे आसानी से किसी भी दुकान पर, किसी भी जर्नल स्टोर पर मिल सकती हैं, अब दोस्तो मैं आपको बताऊंगा, इस्तेमाल कैसे करना है, किन बातों का ध्यान रखना है, किस परकार से इनका इस्तेमाल और किस मात्रा में होगा, किस समय करना है उन सब चीजों के बारे में मैं आपको बताऊंगा पर दोस्तो उससे पहले आप इस लाल वाले बटन को दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही ये घंटी वाला बटन दबाना भी ना भूलिए ताकि आपको हमारी वीडियो टाइम टाइम पर मिलती रहे तो दोस्तो अब मैं आपको बताता हूं कि इसको कैसे तयार करना है इसके लिए हमें जरूरत हो कि एक खाली बाउल की दोस्तो याद रहे जो एक खाली बाउल है ये कांच का ही होना चाहिए श्टील का या किसी और धातू का नहीं होना चाहिए इस परकार से आप एक सैशे ले लीजिए और इस सैशे को इस कटोरी के अंदर डाल लीजिए इस तरीके से हम इस सैशे को डाल लेते हैं यह देखिए इसको हमने इसके अंदर डाल लिया है दोस्तो जो ये आज हम रिमीडी बनाने जा रहे हैं इसकी मदद से आप अपने फैट को बहुत जल्दी घटा सकते हैं और सिर्फ उस जेंगे के फैट को जिसको आप घटाना चाहते हैं ना कि सारे फैट को तो दोस्तो ये विटामीन एका कैपसूल है इसे आप इसके अंदर इस तरीके से ढाल लीजिए ये देखो ये हमने इसके अंदर विटामीन एका कैपसूल डाल लिया है और इसके साथ में विक्स वैपोरब ले लीजिए और थोड़ी सी विक्स वैपोरब इसके अंदर मिक्स कर लेंगे इतने सी मात्रा में विक्स वैपर अब काफी होगी और हम इसे मिक्स कर लेते हैं देखिए दोस्तों आप इस रिमीडी से मात्र साथ दिन में अपनी कमर को 3-5 इंच तक घठा सकते हैं हाँ दोस्तों ये हमारी रिमीडी तयार है आप इस रिमीडी का इस्तिमाल करके अपने वजन को बहुत आसानी से घठा सकते हैं दोस्तों इसका इस्तिमाल कैसे करना है इसे इस्तिमाल करने के लिए जहां की भी आपका फैट बढ़ा हुआ है अगर आपका बैली फैट बढ़ा हुआ है तो बैली पे अगर हीप्स का बढ़ा हुआ हीप्स पे हैंड्स का बढ़ा हुआ हैंड्स पे इस परकार से आपको इसे लगा लेना है और थोड़ा इस तरीके से मालिश करना है कि आप देख पा रहे हैं इस तरीके से मालिश करेंगे और इसको इतनी मालिश करेंगे कि ये इस स्किन के अंदर एबजोर हो जाए दोस्तों आप देख पा रहे हैं मैं ऐसे इसकी मालिश कर रहा हूं इसको अच्छे से मालिश कीजिए उस जेंगे की और थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये खतम हो जाएगा या इसको एबजोर कर लेगी ये देखिए जब इसको स्किन एबजोर कर ले तो आपको इसको इस परकार से पॉलिफिन के अंदर यानि एक रैप पेपर आता है रैप पेपर के पाना लगे तो उतना ही बैस तो इस तरीके से आपको ये रिमीडी को इस्तेमाल करना है दोस्तों ये काम कैसे करती है मैं आपको उसके बारे में बता देता हूं दोस्तों इसे हम अपने बढ़ी हुई फैट की जगे पे इस्तेमाल करके जब इस परकार से पॉलोथिन और ग वजन है हमारा जो साइज है जो एक्स्ट्रा साइज है वो कम हो जाता है जैसे ही हमारी मास्पेश्या सिकुडती है और उससे पसीना निकलता है उसके कारण ये वजन कम करता है जैसे आप अपनी कमर पे लगाएंगे जो एक्स्ट्रा फैट होगा वो इसके कारण कम हो जाएग इसके उपर ये polythene बांद के उपर से कपड़ा बांद कर आप इसको गरम करके उन मासपेशियों को सिकुड़ने के लिए छोड़ सकते हो वो मासपेशिया सिकुड़ेंगी साथ ही उनके अंदर से पशीना निकलेगा पसीने के साथ जो एक्स्रा फैट होता हो बर्न हो जाएगा और उस फैट को बर्न होने के कारण आपका साइज है वो कम हो जाएगा और आपको मोटा पे से छुटकारा मिल जाएगा पर इसके साथ आपको कुछ चीजों का और विध्यान रखना होगा दोस्तो अगर इसे लगाने के बाद आप एक्सरसाइज कर सकते हैं तो उससे अच्छा तो कुछ होई नहीं सकता जो काम जो असर आपको 15 दिन में देखने को मिलेगा बिना एक्सरसाइज की अगर आप इसके साथ एक्सरसाइज योगा, स्ट्रेचिंग करते हैं तो आपको वो असर मातर 5 दिन में मिल जाएगा मांज लो, आप अगर 15 दिन में अपनी कमर का साइज 4 इंच कम करते हैं सिर्फ इसे लगाने के बाद तो आप सिर्फ 5 दिन में अपने साइज 4 इंच कम कर पाएंगे एक्सरसाइज के साथ साथ ही आपको थोड़ा डाइट का भी ध्यान रखना होगा, जली तली चीजों को ना खाएं, पानी ज्यादा से ज्यादा पीएं, फ्रूट्स और सब्जिया ज्यादा खाएं और हमेशा खुश रहें आप जानते हैं दोस्तों, डिप्रेशन के कारण भी वजन बढ़ता है, इस कारण डिप्रेशन में ना रहें, वजन के बारे में ज्यादा ना सोचें, सिर्फ अपने आपको अच्छा महसूस करें, अच्छा खाएं और अच्छे से रहें, और साथ ही हमारी रिमीडी का इस्ति शेयर करके तो आपका भला अपने आप निश्चित ही हो जाएगा, तो दोस्तों हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए, और शेयर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और साथ ही ये बेल आइकन दबाना ना भूलिए, तो दोस्तों मैं आप लोगों के भीडियो के साथ, तब तक के लिए, बाइबाई